हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel study vlog with Shivendra पर। आज इस वीडियो में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं Hindu Marriage Act से संबंधित इंपॉर्टेंट केस लॉज, जो कि हैं सेक्शन सेवन पर निर्धारित। यानी कि अभी हाल ही में 19 अप्रैल 2024 को जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट हैं उनके द्वारा लीगल मैरिज से रिलेटेड एक केस डिसाइड किया गया था। तो आइए शुरुआत करते हैं वीडियो की और बताते हैं कि क्या था वो केस और क्या स्टोरी रही उस केस की। तो आखिर तक बने रहिएगा हमारे साथ। तो केस का जो नाम है वो है डोली रानी वर्सेस मनीष कुमार चंचल, जो कि 19 अप्रैल 2024 को ही डिसाइड किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। इस केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हिंदू विवाह तब तक वैध नहीं होगा, लीगल नहीं होगा, जब तक कि जो अपेक्षित समारोह हैं, सेरेमनीज हैं, उनके साथ नहीं किया जाए। मतलब ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि मंदिर में गए, आर्य समाजी मंदिर में गए, एक दूसरे के गले में मालाएँ डाली और सर्टिफिकेट प्रिपेयर करा लिया और उन मानते हैं कि हमारी शादी हो गई। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिसीजन दिया गया था। तो इस केस में क्या कहा गया कि वो विवाह जो है लीगल नहीं होगा जब तक कि किसी विवाह में जो अपेक्षित समारोह हैं वो नहीं किए जाएँगे। मतलब अपेक्षित समारोह का मतलब ये नहीं माना सुप्रीम कोर्ट ने कि नाच गाना हो, भोज खान पान हो या व्यवसायिक लेन देन हो, क्योंकि ये चीज़ें शादी का हिस्सा नहीं होती। ये चीज़ें हम और आपने क्रिएट की अपनी सोसाइटी के अकॉर्डिंग। ये चीज़ें ज़रूरी नहीं है किसी किसी भी विवाह को लीगल बनाने के लिए। हिंदू विवाह अधिनियम के तहत वैध समारोह के अभाव में इसे मान्यता नहीं दी जा सकती। तो आखिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि नाच गाना, भोज खान पान, व्यवसायिक लेन देन का आयोजन होना, ठीक है, ये किसी मैरिज को लीगल नहीं करता। तो आखिर कौन सी चीज़ें हैं, कौन सी शर्त है Hindu Marriage Act में, कहाँ वो प्रोविज़न है जो एक हिंदू विवाह को वैलिड बनाता है। तो आइए देखते हैं केस की स्टोरी। देखिए, यह जो मामला है ये हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत हिंदू विवाह की लीगल अवधारणा से संबंधित है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण मामले पर चर्चा करता है। इस केस में जो एक जोड़ा था, डॉली रानी जो मतलब वाइफ थी उनके और मनीष जो हस्बैंड थे, मनीष कुमार चंचल, वो दोनों शामिल है। इन्होंने क्या किया, 7 जुलाई 2021 को इन्होंने वैदिक जन कल्याण समिति नामक एक संगठन से अपना क्या करवा लिया, विवाह प्रमाण पत्र तैयार करा लिया और ये दावा किया कि उनका विवाह हो चुका है। उसके बाद क्या हुआ कि देखो, इस प्रकार के जो मैरिज होते हैं ज़्यादा लंबे समय तक तो चलती नहीं है, तो यही परिणाम इनके का केस में भी हुआ। जब दोनों पक्षों के विवाह बीच जो है विवाद प्रारंभ हो गया तो पता चला कि वास्तव में हिंदू विवाह अधिनियम की धारा सेवन जो है, जो इम्पोर्टेंट सेरेमनीज को बताती है किसी हिंदुओं की मैरिज कब कंप्लीट हो गई, तो उसके लिए जो आवश्यक प्रथागत विवाह समारोह थे, तो क्या कहा, प्रथागत विवाह समारोह थे वो नहीं किए गए, क्योंकि Hindu Marriage Act का सेक्शन सेवन स्पष्ट रूप से यह बात करता है कि हिंदू विवाह को परंपराओं और संस्कारों और समारोहों के अनुसार ही संपन्न और एग्जीक्यूट किया जाना चाहिए। और उनमें प्रथागत संस्कार क्या होंगे? सप्तपद यानी कि पवित्र अग्नि के सामने सात कदम उठाना शामिल है। और जैसे ही सातवां चरण कंप्लीट हो जाता है तो क्या हो जाता है? विवाह कंप्लीट माना जाता है। इसके बाद इस जोड़े ने यह स्वीकार किया कि वास्तव में इनके बीच किसी भी प्रकार का कोई विवाह समारोह नहीं हुआ था, यानी कि Hindu Marriage Act के सेक्शन सेवन में जो प्रथागत संस्कार और समारोहों की बात की गई है, उस प्रकार का कोई भी समारोह इन्होंने आयोजित नहीं किया। उन्होंने केवल एक समिति से, जो समिति संगठन था, उसे एक प्रमाण पत्र प्राप्त कर लिया। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि यह कानून द्वारा परिभाषित वैध हिंदू विवाह नहीं है। केवल किसी भी विवाह का पंजीकरण करा लेना या प्रमाण पत्र प्राप्त कर लेना किसी भी विवाह को कानूनी रूप से मान्यता प्रदान नहीं करता, यदि जो लीगल जो वैध समारोह हैं वो नहीं किए गए हों। कोर्ट ने आगे क्या कहा कि हिंदू विवाह करते समय जो पारंपरिक रीति रिवाज मनाए जाते हैं, जो अनुष्ठान होते हैं, उनके पालन करने पर जोर दिया और कहा कि हिंदुओं में जो विवाह है वो एक पवित्र संस्था है। मोस्टली जब Hindu Marriage Act आप लोग पढ़ते हैं, मेंस की प्रिपरेशन आप लोग कर रहे होंगे, तो Hindu Marriage Act में मोस्टली क्वेश्चन पढ़ते होंगे कि हिंदू विवाह जो है एक धार्मिक संस्कार है या फिर संविदा है। तो यदि आप इस प्रकार से किसी भी मंदिर वगैरह में गए, आर्य समाजी मंदिर में गए, वहाँ पे आपने सिग्नेचर की मालाएं डाली, तो ये एज ए हिंदू विवाह का जो एक सांस्कृतिक रूप है उसको नष्ट करने वाला है। ठीक है, तो क्या कहा कोर्ट ने यहाँ पर कि यह एक पवित्र संस्था है जो किसी के आध्यात्मिक अस्तित्व को बदल देती है और एक परिवार की नींव रखती है, यानी कि एक परिवार की नींव रखता है एक लीगल मैरिज। और यदि वो मैरिज ही एक अच्छे रिलेशन पर ना टिका हुआ हो, समझदारी पर नहीं टिका हुआ हुआ हो, तो आने वाले फैमिली का कोई फ्यूचर नहीं होगा। बिना समारोह के प्रमाण पत्र प्राप्त करने को दृढ़ता से हतोत्साहित किया, यानी कि उन्होंने इस चीज़ को डेमोलाइज किया कि आप बिना किसी लीगल सेरेमनी के कोई भी प्रमाण पत्र प्राप्त करें, वो आपकी विवाह को मान्यता नहीं देगा। हालाँकि यहाँ कोई लीगल विवाह नहीं था, इसलिए कोर्ट ने उस प्रमाण पत्र को और जो भी दस्तावेज उन्होंने वहाँ पर उस विवाह को मान्य करने के लिए पेश किए थे वो सब अमान्य घोषित कर दिए। इसने उन कानूनी मामलों को भी खारिज कर दिया जो दो पक्षों के बीच विवाहित होने के आधार पर दायर किए गए थे, यानी कि और भी जो भी रिलेवेंट फैक्ट उन्होंने वहाँ पर उस मैरिज को लीगल मनाने मानने के लिए दिए होंगे उनको भी क्या कर दिया, खारिज कर दिया। अब यहाँ <clears throat> यहाँ पर ये जो केस है ये इस बात की पुष्टि करता है कि भारत में जो विवाह है, जो हिंदू विवाह है, उसको कानूनी रूप से मान्यता प्रथागत संस्कारों के अनुसार अगर आप करोगे तभी दी जाएगी। वैवाहिक की स्थिति प्रदान करने के लिए केवल प्रमाण पत्र ही पर्याप्त नहीं होता, ठीक है। तो इस केस के थ्रू आप समझ गए होंगे कि हिंदुओं में जो विवाह होता है वो एक कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, बल्कि एक पवित्र धार्मिक संस्कार है, एक संस्था है। तो इसे आप केवल अपने स्वार्थ के लिए क्या नहीं कर सकते हो, ख़त्म नहीं कर सकते हो, क्योंकि आने वाले जो एक दृढ़ परिवार, एक मजबूत परिवार, एक संस्कारपूर्ण परिवार की नींव है, उसको ख़त्म करता है। तो I hope आज आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अभी हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ कमेंट करके ये भी बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी।